प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज मैं आपको जन्म कुंडली के लाभ भाव में शनि का फल बताने वाला हूं। किसी भी लग्न और किसी भी राशि की कुंडली में शनि लाभ भाव में बैठेंगे तो उसका एक क्या जनरल प्रिडिक्शन निकल के आता है, जनरल प्रभाव निकल के आता है, आज इसी की जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। आप आज की वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें, आपके जीवन के एक एक पहलू से मैं शनि को जोड़ करके आपको बताऊंगा। पूर्व जन्म से, इस जन्म से इस शनि का क्या प्रभाव आपके जीवन पर आता है, कितने आप भोले हैं और कितने चालाक हैं, आज एक एक बातें आपको मैं बताने वाला हूं। इसलिए आप वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें जिससे आपको शनि का संपूर्ण प्रभाव प्राप्त हो सके। सर्वप्रथम अगर देखा जाए तो शनि एक पापक ग्रह है और कुंडली का जो लाभ भाव है ये उपचय भाव है और उपचय भावों में पापक ग्रह का, क्रूर ग्रह का होना अच्छा होता है। ये यहां बैठकर कुंडली के बल को बढ़ाने का काम करते हैं, तो शनि निश्चित ही कुंडली के बल को बढ़ाएंगे। यहां काल पुरुष की कुंडली के आधार पर शनि अपनी ही राशि में होते हैं, तो ऐसी अवस्था में उसे उसका बल भी मिलेगा। और शनि लाभ भाव में बैठकर अत्यधिक मात्रा में बोल सकते हैं कि अधिक से अधिक किसी भी लग्न आदि की बात क्यों ना हो, लेकिन अपना शुभ प्रभाव देने का ये प्रयास करेंगे। अब किन किन क्षेत्रों पर कैसा कैसा प्रभाव पड़ेगा एक एक करके मैं बताता हूं। शुरुआत बचपन से करें तो प्रायः क्या देखने को मिला कि जहां आपका जन्म होता है, जिस घर परिवार में जन्म होता है, आपके घर परिवार में धन संपत्ति होती है, यानी पैतृक धन संपदा कई बार होती है, लेकिन कुछ ऐसी परिस्थिति आपके बचपन के समय बनती है कि वो धन संपदा आपसे दूर चले जाती है। ये बात आपके माता-पिता पर लागू होती है कि वो जहां घर परिवार में रहते हैं या तो उनको घर से अलग रहना पड़े, कहीं बाहर जाना पड़े, जिसके कारण वो संपत्ति छूट जाए। कई बार घर में संपत्ति को लेकर विवाद आदि हो जाए जिससे आपको घर परिवार छोड़कर जाना पड़ जाए। यानी किसी भी कारण से घर परिवार में धन संपत्ति को लेकर कोई प्रॉब्लम उत्पन्न होती है और संपत्ति आपसे कुछ समय के लिए दूर हो जाती है। अब कुछ समय के लिए क्यों बोला? क्योंकि ये शनि आपसे जीवन काल में जो भी लेते हैं वो आपको पुनः लौटाने का प्रयास करते हैं। यानी आपके जीवन से अगर शनि ने धन आदि को ले लिया है, नुकसान आपको बहुत हो गया है, संपत्ति, जैसे मैंने कहा संपत्ति का नुकसान बचपन में हो जाता है, तो जीवन में आगे जाने पर, कब जाने पर, तो लगभग 28 से 30 वर्ष की आयु में जाकर ये संपत्ति पुनः मिलने की स्थिति बन जाती है। यानी समझिए कोई कोर्ट के शादी चल रहा था तो बहुत देरी देरी करते करते 28-30 वर्ष की आयु में जब आप पहुंचे तो बचपन से उतना समय बीत गया और फिर जाकर आपको प्राप्त हुई। ये बात ये शनि उत्पन्न करते हैं। इसी प्रकार अन्य चीजों में भी, अन्य भी जो आपसे छीन लेते हैं, क्योंकि शनि कई बार परीक्षा लेने के लिए यहाँ बहुत, ये आपके लाभ भाव में बैठकर बहुत परीक्षाएं आपकी लेते हैं, बहुत ऐसे कार्य करते हैं। तो ये समझिए कि कई बार आपसे कोई चीज अगर इनने छीन ली है तो आपको ये दिलाने का काम अवश्य करेंगे, और वो ऐसा नहीं कि आपको आसानी से मिल जाएगा, उसके लिए आपको कठोर परिश्रम करना पड़ेगा और बहुत मेहनत के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा, तब जाकर आपको प्राप्त हो पाएगा। क्योंकि एक बात है ना कि यहाँ शनि बैठ करके अब परीक्षा लेनी है, तो इसलिए आपसे ऐसे काम करवाते हैं जो जिससे आपको कुछ प्राप्ति ना हो। जैसे मैंने आपको कहा कि आपको कठोर परिश्रम करके प्राप्त करना है, और आपके स्वभाव में क्या है, ये शनि के कारण आपके स्वभाव में है आलस्य। आप कार्य को टालते हैं, लापरवाही करते हैं कई बार कार्य में, और उस लापरवाही के बाद ये शनि आपसे और अधिक संघर्ष करवाते हैं। इसीलिए आप चाहे या ना चाहे, अंत तो गत्वा आपको मेहनत करना ही पड़ती है। और ये स्वभाव में होता है कि जब कार्य आवश्यक है, करना ही है, तो आप उसमें ऐसे भिड़ते हैं कि उसको पूरा करके ही दम लेते हैं। लेकिन जब तक मन ना करे, मन मोजी स्वभाव तो दे देता है ये शनि, तो जब तक मन ना करे तब तक फिर आप वो कार्य करते नहीं और फिर लापरवाही करते हैं, जिससे कई बार तो हाथ आई चीज भी निकल जाती है। तो इसीलिए मैं यहाँ पर यह कहूंगा कि शनि यहाँ आपके लाभ भाव में बैठे हैं, तो ये आपको लाभ कराने के लिए प्रेरित करेंगे, आपको जीवन में लाभ देने का काम करेंगे। लेकिन बस आपको एक ही बात चाहिए कि आप अपने जीवन काल में लापरवाही को त्यागे, कार्य टालने की प्रवृत्ति को त्यागे और आलस्य को त्यागे। इन सब बातों का ध्यान रखकर अगर आगे बढ़ते अपने करियर में, अपने जीवन में, तो अधिक सफलता मिल पाएंगी। आज मैं आपको पहले शुरुआत में ही करियर की जानकारी दे रहा हूं, आगे में फिर आपकी पर्सनल लाइफ पर, व्यक्तिगत जीवन पर इस शनि का कैसा प्रभाव है, पारिवारिक, संतान और वैवाहिक जीवन पर कैसा प्रभाव है, वो आपको बताऊंगा। पहले अगर करियर में ही इसका प्रभाव देखें तो जैसा मैंने कहा कि आपको चाहिए कि आप विशेष रूप से इस शनि का अच्छा प्रभाव लेने के लिए केवल और केवल ये कोशिश कीजिए कि काम को ईमानदारी से करते रहिए। ये मत सोचिए कि आज किया है और आज के आज उसका फल आपको मिल जाएगा। ये शनि आपकी परीक्षा लेते हैं और आपको थोड़ा देरी से भी कई बार कोई वस्तु प्रदान करते हैं, किंतु ये बात तय है कि अगर आप उस मेहनत को पार कर लेते हैं, उस परीक्षा को पार कर लेते हैं, तो आपने जितना नहीं सोचा उससे अधिक आपको ये देने का काम करते हैं। क्योंकि ये प्रवृत्ति शनि की होती है कि जब देते हैं तो आपने सुना होगा कि जब शनि जब देने पर आते हैं तो फिर रंक से राजा ये शनि बना देते हैं। और ये कहने की बात नहीं, ये अवश्य ही ऐसा करते हैं। बस आपकी मेहनत पहले ऐसी होनी चाहिए जिसका परिणाम आपको आगे ऐसा मिल सके। तो ये बात ये शनि में जरूर लागू होगी। आपको फिर ये शनि क्या प्रभाव देते हैं कि आपके लग्न पर भी दृष्टि होती है और अष्टम भाव पर भी दृष्टि होती है। इसका एक सकारात्मक प्रभाव आपकी आयु में वृद्धि अवश्य करता है, क्योंकि शनि आयु के कारक होते हैं, धीमी गति से चलते तो लग्न को देखकर आपकी आयु को बढ़ाते हैं। निरोगी काया वैसे शनि के कारण देखने को मिली। हो सकता है कि अष्टम पर भी और पंचम पर भी दृष्टि होंगी साथ में, तो ये पेट संबंधी रोग दे। ये बात भी है ना कि लग्न आदि भी देखना जरूरी, लग्नेश की स्थिति भी देखना जरूरी, लेकिन पेट संबंधी परेशानी हो सकता है दे दे, किंतु ये शनि अत्यधिक मात्रा में आपको एक सुखद परिणाम देने का काम करते हैं, आयु को बढ़ाने का काम करते हैं। कम से कम आयु के लिए तो ये शनि अच्छे देखने को मिले। इसी के साथ में ये जो लग्न पर और अष्टम पर दृष्टि पड़ती है, आपको सदैव कुछ न कुछ सीखते रहने का यह गुण प्रदान करते हैं। आप जहां रहेंगे, जिसके साथ रहेंगे, उससे जो अच्छा सीख सके आप ऐसा प्रयास करते रहेंगे। ये शनि ये क्वालिटी देता है, जहां रहेंगे आपको सीखना अच्छा लगता है, पढ़ना, सीखना, ज्ञान अर्जित करना, कोई चीज को खोजना, क्योंकि शनि पंचम भाव को भी देखते हैं और अष्टम भाव को भी। पंचम भाव जहां शिक्षा का है, सीखने का है, वहीं अष्टम भाव उसमें खोज करने का है। कोई विषय आपके मन में आया, आपने खोज चल, खोज करना चालू कर दी। अष्टम भाव आध्यात्म का है, शनि एक आध्यात्मिक ग्रह है, वैरागी ग्रह है। अष्टम भाव को देखकर आध्यात्म में और वैराग्य में आपकी रुचि को बढ़ा देते हैं। अगर कोई भी प्रश्न हो, जैसे ज्योतिष आदि को लेकर के आपके मन में रुचि अधिक बढ़ जाए कि आखिर होता है तो कैसे होता है, उसको समझना सीखना यह आपके स्वभाव में बढ़ जाएगा। तो ये बातें ये शनि उत्पन्न करते हैं क्योंकि आपके लग्न से अष्टम भाव से कनेक्टेड रहते हैं। शिक्षा आदि में ये बात है कि आपसे मेहनत करवाते हैं, ये नहीं बोल सकते कि आसानी से सब दिला देंगे। हाँ, पंचम भाव, पंचमेश, गुरु आदि, बुध आदि की स्थिति अच्छी हो तो विशेष परेशानी शिक्षा में नहीं आती। वैसे शनि आपको ये है कि कई बार जैसे मैंने कहा ना आलसी बना दे, तो फिर अगर पंचमेश या फिर पंचम भाव विशेष पीड़ित हो तो फिर ऐसा व्यक्ति कई बार इतना रुचि न ले पढ़ाई में, ये बात भी आ जाती है। तो इसलिए वहां उसका ध्यान रखना चाहिए। बाकी ये शनि चाहते हैं कि आप शिक्षा ग्रहण करें और शिक्षा ग्रहण करें अच्छी तरह से, या कोई स्किल डेवलप करें, या तो शिक्षा या कोई स्किल। अगर आप ऐसी डेवलप कर लेते हैं तो इससे क्या होगा कि ये शनि ने आपसे जो भी लिया था, आप इन शिक्षा या स्किल के बदले में वो कार्य करके, अच्छा कार्य करके आगे जीवन में उन सब चीजों को वापस अर्जित कर सकते हैं। तो इसीलिए ये शनि चाहते कि आप शिक्षा अच्छी ग्रहण करें, आपको इसलिए मेहनत भी करवाते शिक्षा ग्रहण करने के लिए। लेकिन कई बार बस यही होता है ना कि आप स्वयं से छोड़ देते हैं, स्वयं से आप आस छोड़ देते हैं। कई बार ये प्रभाव तब ज्यादा देखने को मिला जब लग्न में शनि कारक न हो और ऐसे में लाभ भाव में बैठे हो, तो ऐसा व्यक्ति थोड़ा हताश और उदास और निराश सा हो जाता है। फिर कोई भी काम दो दिन करने का प्रयास करे और तीसरे दिन छोड़ दे, ये बात ज्यादा बढ़ जाती है। कारक लग्नों में तो फिर भी एक बार शनि एक बार नहीं तो दस बार प्रयास करके व्यक्ति को दिलाने का प्रयास करते और व्यक्ति प्राप्त करने के लिए प्रयास करते रहता है और प्राप्त करके दम लेता है।
तो इसीलिए यहाँ पर शनि बैठ करके चाहते कि आप शिक्षा ग्रहण करें, तो कोई अगर विद्यार्थी या आपके बालक के लिए आप देख रहे हैं तो कोशिश कीजिए उनको शिक्षा, बालक बालिका दोनों को लिए देखिए कि अगर शिक्षा वो ग्रहण कर रहे हैं तो उनको कोशिश करवाइए शिक्षा में उनका मन लगा रहे, और कितनी ही मेहनत क्यों ना करना पड़े शिक्षा अच्छी ग्रहण करवाइए, उससे वो जीवन में अच्छी सफलता भी अर्जित कर सकते हैं और एक ऊंचा नाम भी बना सकते हैं। ये शनि इस बात को भी दर्शाते हैं कि आप अपने जीवन काल में अपने कार्य के बल पर ही, अपने मतलब अपने ज्ञान और अपने शिक्षा के बल पर ही कोई अच्छी सफलता अर्जित कर सकता है। आपकी जो कुछ एक टेक्निकल कुछ ज्ञान हुआ, या आप ये समझ लीजिए कि आपने जिस भी क्षेत्र में जो भी ज्ञान प्राप्त किया, आपके अंदर कोई टैलेंट है, आपने उसके अनुसार कोई काम किया, तो आपके कार्य के बलबूते पर ही शनि आपको मान सम्मान दिलाएंगे, आपको एक अच्छा पद दिलाएंगे। तो इसीलिए यहाँ पर यह चाहिए कि आप बस सही डायरेक्शन से बचपन से ही लगे रहे, क्योंकि बचपन की ही बात आई है तो एक बात आपको आपकी पर्सनल बताऊं तो ये बात देखने को मिले कि जिनके लाभ भाव में शनि होते हैं बचपन से ही मैच्योर हो जाते हैं, या फिर शनि बचपन में ही कुछ अलग-अलग अनुभव इनके जीवन में जोड़ देते हैं, जिससे ये देखने को मिला है कि परिपक्वता जो आनी चाहिए वो जल्दी आ जाती है। हर परिस्थिति को बड़े जो लोग होते हैं उनके जैसे सोचना, उनके जैसे समझना, ये क्वालिटी यहाँ पर लाभ भाव में बैठे शनि प्रदान करते हैं। और फिर देखने को मिला कि ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं आप ये बोल सकते हैं कि अपनी मैच्योरिटी के गुण के कारण ही जीवन काल में अच्छी सफलता अर्जित कर पाता है। और जैसा मैंने कहा कि अब मैच्योरिटी है तो ये व्यक्ति फिर संयमित हो जाता है, थोड़ा गंभीर हो जाता है स्वभाव में, और सभी कार्यों को सोच विचार करके, प्लानिंग करके फिर एग्जीक्यूट करता है, जिससे सफलता अच्छी मिल पाती है। तो इसलिए ये शनि का प्रभाव यहाँ पर बहुत अच्छा होता है, खराब प्रभाव नहीं कहा जा सकता। बस ये बातें हैं कि कुछ बातों का यहाँ ध्यान रखना जरूरी है। अब ये तो मैं केवल क्योंकि शनि की चर्चा कर रहा हूँ, अन्य ग्रह का प्रभाव भी अगर कुंडली में कुछ खराब स्थिति को नहीं दर्शा रहा हो तो शनि खराबी नहीं लाते। और यहाँ कुछ बातों का ध्यान भी रखना होता है जो मैं आपको वीडियो में बता रहा हूँ, इसलिए आप ध्यानपूर्वक देखिए। निसंदेह वीडियो बड़ी हो सकती है लेकिन आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी। ऐसे में मैंने जैसा कहा कि शनि लाभ भाव में बैठकर आपके पूर्व जन्म से भी कनेक्शन को दर्शाते हैं, पंचम भाव पूर्व जन्म का है तो उससे भी कनेक्शन को दर्शाते हैं। और ये बात भी देखने को मिली कि जो मैंने कहा परीक्षा लेते रहते हैं तो वो बात यहाँ बढ़ जाती है। किस प्रकार की परीक्षा? देखिए, कई बार क्या देखने को मिला कि पहले तो ये शनि आपके मन में कुछ पाने के लिए इच्छा को उत्पन्न करेंगे, आप प्रयास करेंगे कुछ पाने के लिए, कुछ पाने के लिए प्रयास करने के पश्चात ये शनि कुछ ऐसी स्थिति उत्पन्न करेंगे कि वो आपको मिलने लगेगा, उतने में ही आपसे छीन लेंगे। मतलब वो बात हो जाएगी कि हाथ तो आया लेकिन मुंह न लगाया, वो वाली स्थिति तक शनि ले जाएंगे और फिर आपसे प्रयास करवाएंगे, फिर आपसे मेहनत करवाएंगे और फिर जाकर आपको देने का काम करेंगे। जैसा मैंने शुरुआत में कहा था कि ये लेंगे जरूर लेकिन आपको वापस देने का काम करेंगे। और एक अच्छी बात इस शनि की यही देखने को मिली कि ये आपको मजबूत बनाए रखते हैं। ठीक है, परीक्षा लेते हैं लेकिन आपको हारने नहीं देते।
जैसे आपसे छीना है तो हो सकता है आप अकेले हो जाए, उदास से हो जाए, किंतु ये बात भी तय है कि ये शनि आपको मजबूत मन से बनाने का काम करते हैं, आपको अच्छा रखने का प्रयास करते हैं कि आप हर परिस्थिति का डटकर सामना कर सके। ये बात इस शनि में देखने को मिली। तो इसीलिए आपको चाहिए कि आप केवल अपना काम करते रहे। आपने जहां किसी चीज से आस लगाई कि अभी मुझे मिलने वाला है, वो आपके हाथ में आते आते रह जाएगा। और ये भी बात ध्यान रखना है कि अपनी कोई भी बात होने के पहले किसी को नहीं बताना है, कम से कम लोगों को बताना है। जब कार्य हो जाए तो तो सबको पता लग ही जाएगा। तो इस बात का आपको ध्यान अवश्य रखना है। यहां पर यह बात बोल सकते हैं कि अगर आपने अपना ध्यान अपने काम से हटाया तो भी ये शनि आपको परेशानी देंगे। काम से हटाया मतलब आप किसी और चीज में लग गए। ये बात बचपन से लेकर आपकी पूरे जीवन भर के लिए मैं बोल रहा हूं। अब बचपन में हो सकता है आपके मन में आए कि बचपन में कौन सा काम, तो बचपन में आपका काम शिक्षा ग्रहण करना है। आपने अपने ध्यान को शिक्षा से हटाकर अन्य चीजों में लगा दिया, जैसे कोई खेलकूद में आप लग गए, कोई लव अफेयर वगैरह में आप लग गए, तो ये शनि आपको परेशान भी कर देंगे, आपकी बदनामी करवाने का कार्य करेंगे। गलत संगति में भी आप लग गए तो भी आपकी बदनामी कराने का काम ये शनि करेंगे और फिर उसका परिणाम आपको भविष्य में खराब अवश्य मिलेगा। क्योंकि एक बात देखने को मिली शनि के साथ में कि ये आपके भूतकाल की कोई घटना से आपके वर्तमान को बिगाड़ कर आपको भविष्य में चिंता प्रदान करने का कार्य करते हैं। ये बात इस शनि में आती है। समझने का प्रयास कीजिए, छोटी सी बात है। कई बार इस शनि का प्रभाव पंचम भाव पर पड़ता है, ये तो देख ही रहे हैं आप। पंचम भाव पर पड़ता शनि का प्रभाव क्या दर्शाता है? विवाह से जुड़ी बात एक बता देता हूं पहले ही आपको कि आप विवाह करने के पहले ही अपने जीवन साथी या होने वाले जीवन साथी के जीवन साथी को सब कुछ क्लियर कर दे पुरानी बातों के बारे में, क्योंकि ये शनि बताते हैं कि आपको कोई ऐसी स्थिति में उलझाएंगे कि आपके द्वारा किया गया पूर्व का कार्य आपको आपके वर्तमान में परेशान करेगा, आपके सामने आकर खड़ा हो जाएगा। जैसे मान लीजिए आपका कोई लव अफेयर रहा था शिक्षा के काल में, शिक्षा में आपने मन भटकाया था, तब तब तो उसका अच्छा प्रभाव नहीं मिल पाया, तब किसी न किसी कारण से वो आपका ब्रेकअप हो गया या कोई भी स्थिति बनी, आपका वो प्रेम संबंध नहीं टिक पाया। तो वो स्थिति जब विवाह करने जाएंगे तो वहां समझिए सगाई आदि आपकी हो गई, उसके बाद किसी को सामने पता चला कि आपका कुछ ऐसा रह चुका है, तो ये भूतकाल की स्थिति आपके सामने आई और वो कहीं ना कहीं फिर ऐसा प्रभाव उत्पन्न करेंगी जिसके कारण आपका वो रिश्ता टूटेगा और आपको भविष्य में परेशानी का सामना करना पड़ेगा। इसलिए शनि लाभ भाव में हो तो इस बात का अवश्य ध्यान रखें कि आपको ये गलती नहीं करनी है। सभी प्ले पहले ही क्लियर कर दीजिए, जीवन साथी के सामने सब क्लियर कर दीजिए कि ऐसा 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 है, जिससे ना उनके मन में कोई डाउट रहे, संदेह रहे और ना आपके मन में रहे।
और इसीलिए मैंने कहा कि आपको बस शुरुआत में अगर आप अपना जीवन जी रहे हैं तो एक ही ध्यान रखिए कि आपको अपने काम से मन नहीं हटाना है। विशेषकर शिक्षा के काल पर या आप अपने करियर में भी कुछ करने लगे हैं तो उससे मन को अलग भटकने नहीं देना है। ये शनि का प्रभाव पंचम पर पड़ने के कारण ये मन को भटकाता है। वो गलत संगति में भटकाए, कुछ गलत आदतों में भटकाए या किसी भी चीज में लव अफेयर वगैरह भी एक से अधिक करवा दे, ये शनि का प्रभाव अवश्य देखने को मिला। भले ही वैराग्यकारी कहे, लेकिन इसने आपके पूर्व जन्म से कनेक्शन बना रखा है, इसलिए ये आपके लिंक जोड़ता जरूर है लेकिन उसको पूरी तरह जुड़ने नहीं देता। तो इसीलिए ध्यान यही रखना है कि ये गंभीरता से आपको मैं बात बता रहा हूँ, इसको ध्यानपूर्वक समझिए और ऐसी कोई स्थिति आपके साथ न बन पाए उसका ध्यान दीजिए। क्योंकि सगाई टूटने का एक जो योग होता है वो उसमें यह भी होता है कि लाभ भाव पर बैठे शनि की दृष्टि पंचम भाव पर हो, शनि की दृष्टि पंचम भाव पर पड़े तो ये सगाई तोड़ने का काम करती देखी गई है। तो ऐसी अवस्था में आपको सावधानी बरतना है और कोई परेशानी ना आए उसके पहले ही आपको सब क्लियर कर देना है, जिससे आपका बचाव हो जाए। बाकी ये बात शुरुआत से है कि काम से आपको मन नहीं हटाना है। काम से थोड़ा मन हटका, थोड़ा साइड में हुआ आपका मन, तो फिर आप समझिए कि कहीं ना कहीं फिर परेशानी आपको तभी दिख जाए या आगे दिख जाए, ये कहीं ना कहीं लेकिन दिखेंगी अवश्य, इसलिए बचाव कीजिए। अब अगर इस शनि का प्रभाव में कुछ लोगों से आपके संबंध की बात मैं बताऊं तो आप ये देख पाएंगे कि ये शनि दो प्रकार के लोग आपको सामने आपके सामने दिखेंगे। कुछ लोग आपको इस तरह जानते हैं कि ये तो कुछ नहीं बोलते, अपने आप में रहते, शायद कुछ घमंड है इनको, क्योंकि ज्ञान आपके अंदर होता है और अपनी बात अगर आपने कुछ रिसर्च या कुछ शोध कर रखी है तो अपनी बात आप ठोक बजा करके बताते हैं कि हाँ यही बात है। और ऐसे में क्या होता है कि कुछ लोग आपको घमंडी, अहंकारी या अपने ज्ञान पर घमंड करने वाला समझ लेते हैं, क्योंकि आप सही होते हैं, आप ऐसा घमंड आदि आपके अंदर होता नहीं, आप बस अपनी बात को मजबूती से रखने के लिए उस तरह बोलते हैं। तो ऐसी अवस्था में क्या होता है कि आपको कुछ लोग ऐसे मिलेंगे जो बोलेंगे कि ये तो कई बात बात करते नहीं है, केवल अपने ही ज्ञान को बखारा करते हैं, इस तरह की बात। और जो आपके अपने होंगे, जो करीबी होंगे, वो जानते हैं कि नहीं, अगर आपके साथ बैठे तो आप अपना काम छोड़ के भी उनका काम कर देंगे। ये प्रवृत्ति शनि प्रदान करते हैं। यहाँ ये बात भी है कि जिनसे आप अच्छी तरह जुड़े हुए हो उनको सब बातें भी बताते हैं, उनके साथ अच्छी तरह रहते भी हैं, उनके लिए सब करते भी हैं और उनसे भी अच्छी बातचीत करते हैं। तो ये बातें यहाँ शनि दोनों ही उत्पन्न करता है और दोनों ही प्रकार के लोग आपको जीवन में मिलते रहते हैं। हालांकि मैं ये कहूँगा कि आपको अन्य की ज़्यादा चिंता नहीं करनी चाहिए, अन्य क्या बोलेंगे क्या सोचेंगे, आप अपने काम को ध्यान दीजिए और जैसा मैंने कहा अपने काम में जितना फोकस रहेंगे उतना अधिक सफलता ये शनि दिलाने का काम करेंगे। ये शनि ने आपको अच्छी क्वालिटी प्रदान की है खोजने की, शोध करने की, ढूंढने की। और इसी प्रवृत्ति का उपयोग करके आप जीवन में बड़ी से बड़ी सफलता अर्जित कर सकते हैं। आपके ज्ञान को कोई ये नहीं बोल सकता कि कोई काट दे आपकी बात को। आपने पूरा रिसर्च करके कोई बात बोली है तो कोई काट ही नहीं सकता आपकी बात को। बस वो चाहिए कि आप वो रिसर्च करें, उसमें आप टालम टोली या आलसी नहीं करें। इसका ध्यान रखेंगे तो बहुत अच्छा आपके लिए रहेगा। और आप ये देख पाएंगे कि ये शनि आपको विश्वविख्यात करने की एक प्रवृत्ति प्रदान करता है। इस तरह का सामर्थ्य भी ये शनि रखता है। हाँ, ये जरूर है कि शनि को अगर अच्छा प्रभाव यहाँ प्राप्त करना है तो सूर्य को बलवान करना पड़ेगा, क्योंकि ये शनि कई बार आपको थोड़ा उदास सा, नीरस सा या कुछ नहीं करने वाली प्रवृत्ति का बना सकता है। तो सूर्य बलवान रहेंगे तो एनर्जी, उत्साह, आत्मविश्वास अच्छा रहेगा, क्योंकि शनि के लाभ भाव में होने से आत्मविश्वास में कमी आती देखी गई, तो वो बलवान रहेगा तो आपको अच्छा परिणाम उसका भी प्राप्त होगा। और अगर आपने पूरी ईमानदारी से, मेहनत से, अच्छा दिल जान लगा करके आपने पूरी तरह मेहनत करी, तो ये समझ लीजिए जहां से आपने सोचा नहीं होगा वहां से ये शनि लाभ करा देंगे। और अगर लापरवाही करी तो जहां से मिलने वाला है वो भी रह जाएगा, जो आपके पास है वो भी चला जाएगा। इसलिए आपको उन चीजों से बचना है। मैं बार-बार यही बात बोल रहा हूँ, ये जो आपको ध्यान रखने वाली बात है वही बोल रहा हूँ। सही मार्ग से दूसरों के लिए अच्छा सोचते हुए आप आगे बढ़िए, ये शनि आपको अवश्य ही लाभ कराएंगे, अवश्य ही अच्छी स्थिति प्रदान करेंगे। यहाँ पर फिर लाभ भाव में शनि के बैठने पर यह देखने को मिला कि ये शनि आपको भोली सूरत का बनाता है, लेकिन ये देखने को मिला कि वो भोली सूरत इतनी भी भोली नहीं होती जितना लोग समझते हैं। ऊपर से दिखने में ऐसे व्यक्ति सीधे और शरीफ नजर आएंगे, किंतु अंदर से देखें तो शनि एक है तो क्रूर ग्रह, है तो पापक ग्रह, तो कुछ कुटिलता भी ये भर देते हैं। कुटिलता से मेरा तात्पर्य क्या है, ऐसे व्यक्ति के अंदर देखने को मिला कि अपना काम अगर निकलवाना है तो दूसरों को अपनी बातों से ऐसा प्रभावित करेंगे, अपनी बातों में ऐसा गोल गोल घुमा देंगे कि वो इनका काम करने से मना ही ना कर पाए। वो फिर इनका शत्रु या विरोधी वर्ग ही क्यों ना हो, वो भी अगर इनके सामने हो तो उनसे भी ऐसे इस तरह से बातें बोलकर इस तरह से उनका काम निकलवा लेंगे अपना कि पता भी नहीं लगने देंगे। तो ये प्रवृत्ति यहाँ शनि प्रदान करता है। चेहरा तो एकदम भोला दिखता है कि हाँ कितने भोले सज्जन है, किंतु चालाकी भरा स्वभाव भी शनि प्रदान करते हैं और अपनी चालाकी से अपना काम तो निकलवा लेते ही है, कभी भी बीच में कहीं पर भी अटकते नहीं है। और यही बात है ना कि ये शनि कई बार इस तरह की प्रवृत्ति देता भी है, क्योंकि देखिए अगर कोई व्यक्ति आलसी है तो वो क्या करेगा, किसी प्रकार से घुमा फिरा करके अपना काम कैसे भी शॉर्टकट से तो शॉर्टकट से करने का प्रयास करेगा। तो इसलिए ये देखने को मिलता है कि ये शनि शुरुआत में शॉर्टकट का उपयोग करवाने को एक व्यक्ति को मजबूर भी कर देते हैं और कई बार व्यक्ति कर भी देता है। अब ये बात है ना कि शनि तो कर्म प्रधान है, तो आपसे एक बार तो शॉर्टकट करवा दिया, लेकिन बाद में उसी के बदले में आपसे और अधिक मेहनत भी करवा लेते हैं, तो वो बराबर हिसाब हो ही जाता है। लेकिन ये बात है कि ऐसे व्यक्ति दिखने में कितने ही भोले क्यों ना हो, लेकिन इनके भोलेपन पर जाना नहीं चाहिए। ये समझना चाहिए कि इनके अंदर ज्ञान, बुद्धि, विवेक दूसरों से अधिक है।
और सब बातें सोच विचार करके चेहरे पर नहीं आने देंगे, क्योंकि कई बार होता है कोई दूसरों से कुछ बोलते भी नहीं है, अपने मन में ही बात रखेंगे और फिर इस तरह से प्रकट करेंगे कि सामने वाला दंग रह जाएगा सामने देख करके। तो ये बातें इसमें आती है। ये शनि कुछ शौकीन स्वभाव भी प्रदान करता है। शौक किसी भी चीज का हो सकता है और शौक इनको रहता है। शौक किस प्रकार का, कुछ खाने का हो सकता है तो कुछ पीने का हो सकता है, अपने आप को अच्छा रखने का हो सकता है, अच्छा दिखाने का हो सकता है। कुछ शौक कुछ बजाने का, कुछ सुनने का, कुछ सुनाने का हो सकता है, कुछ पढ़ने का, कुछ पढ़ाने का शौक हो सकता है। ये शनि शौक प्रदान करता है। अब ये बात है ना कि कुछ अगर गलत खान पान न करेंगे तो शनि अच्छे रहेंगे, क्योंकि मांसाहार मद्यपान करने पर तो शनि पीड़ित होते हैं। गरीब लोगों की कहीं ना कहीं अगर आप उन, उनकी हंसी उड़ाए, उनके लिए परेशानी आप बनने का काम करें, तो फिर आपके लिए शनि खराब हो जाएंगे, फिर अच्छा प्रभाव नहीं मिलेगा। और अगर एक, एक यहाँ पर बात है शनि की, अगर चालाकी की बात करें तो ये देखने को मिलता है कि ऐसा व्यक्ति धन अच्छा देता है शनि वैसे, लेकिन क्या होता है कि ऐसा व्यक्ति स्वयं का धन खर्च करना नहीं चाहता, दूसरा कोई खर्च करे तो फिर दिल खोल के ऐसा व्यक्ति खर्च करता है। स्वयं के खर्च करने की बात आएंगी तो वहां रुक जाएगा, दूसरे के धन के लिए रुकेगा, दूसरों से लेकर के फिर अधिक मात्रा में भी खर्च करना पड़े तो ऐसा व्यक्ति संकोच नहीं करेगा। ये शनि का प्रभाव होता है। लेकिन फिर भी ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए सहायता करने वाला, दूसरों को सही मार्ग दिखाने वाला होता है, सही तरह से आगे बढ़ाने वाला होता है। अगर शनि बलवान हो तो जीवन में ये शनि सभी प्रकार के सुख सुविधा देने का काम करता है, भौतिक जीवन में भी, पारिवारिक जीवन में भी। पारिवारिक जीवन की बात आई है तो ये देखने को मिला कि ये शनि लाभ भाव में बैठकर पंचम को देखते हैं। प्रेम संबंधों की बात करें तो प्रेम संबंधों में ये ब्रेकअप आदि करवा सकते हैं, लेकिन पंचम भाव से संतान का विचार भी होता है। अब शनि थोड़े विलंब के कारक है तो कई बार होता है कि संतान में विलंब करवा दे। कई बार संतान होने के बाद शुरुआती समय में कुछ परेशानी रहे, किंतु बाद में सब ठीक हो जाता है। कई बार संतान को संभाल पाने में शुरुआत में आपको परेशानी भी होती है, लेकिन जैसा मैंने कहा कि ये शनि आपको कुछ न कुछ सीखते रहने का गुण प्रदान करते हैं, सबसे आप कुछ न कुछ सीखते रहते हैं। तो इसीलिए आप ये देख पाएंगे कि आप अपनी संतान से कुछ सीखेंगे, उनके अनुसार अपने आप को ढालेंगे और अपने गुण से, अपनी चालाकी से, अपने ज्ञान से आप अपने कार्य को, अपने संतान को सही मार्ग, सही ज्ञान, सही शिक्षा प्रदान कर पाते हैं, सही मार्ग पर ले जा पाते हैं। हाँ, संतान की चिंता कुछ आपको ज्यादा रहती है, ये बात जरूर देखने को मिलती, लेकिन ये शनि संतान आदि का सुख देते हैं। कन्या कई बार अधिक भी दे, लेकिन पुत्र और कन्या दोनों ही संतान का सुख देने का काम करते हैं। ये बात शनि की अच्छी देखने को मिली। यहाँ पर यह बात है कि बस आपको अपने कार्य की अगर बात करें तो ऐसे काम में ये शनि जोड़ते हैं जहां धन कम लगाना पड़े, लेकिन ज्ञान और शारीरिक मेहनत अधिक करना पड़े, शारीरिक श्रम अधिक करना पड़े। तो इसलिए आपको ऐसे काम से जुड़ना चाहिए जहां पर आपको शारीरिक श्रम करना हो, मेहनत करना हो और धन भले कम लगाना पड़े, लेकिन ज्ञान का उपयोग वहां ज्यादा होता हो।
तो ऐसे सब कार्यों में आपको सफलता अवश्य मिलती है। अष्टम भाव पर शनि की दृष्टि होती है तो रिसर्च या फिर आपने समझ अच्छी, अच्छा कोई पीएचडी आदि कर रखी, कोई विषय में आपने अच्छा ज्ञान प्राप्त कर रखा है तो उसको पढ़ाना, उसको सिखाने से जुड़ा भी आप काम कर सकते हैं। जमीन के अंदर से निकलने वाली चीजें, कंस्ट्रक्शन से जुड़ा हुआ कोई कार्य या रियल एस्टेट से जुड़ा कोई काम हुआ, जमीन आदि से जुड़ा कोई काम हुआ, ये सब शनि में आते हैं। फैक्ट्री आदि लगाकर उससे जुड़ा कोई मैन्युफैक्चरिंग का काम करना, ये भी शनि में आता है। रबर से, ऑयल से जुड़ा काम, ये सब शनि में आता है। तो इससे इन सब कार्यों से भी आप अच्छी सफलता अर्जित कर सकते हैं। कोई टेक्निकल या फिर इंजीनियरिंग या साइंस से जुड़े किसी फील्ड में शिक्षा ग्रहण करी है, उसमें आप सफल हो सकते हैं। यानी शनि सफलता में कमी नहीं लाते, आपके अंदर ज्ञान बुद्धि में कमी नहीं लाते, बस लापरवाही और आपको कार्य को टालने की प्रवृत्ति और आलस्य से बचना चाहिए। सही तरीके से ईमानदारी से काम करें, बिना किसी का गलत करते हुए, बिना झूठ बोलते हुए, और साथ ही साथ बड़े लोगों का सम्मान करते हुए आप आगे बढ़े तो अच्छा परिणाम यहाँ पर अधिक मिलता देखा गया और जीवन में एक शुभता वाला प्रभाव ये शनि लाभ भाव में देता है। बाकी आपकी कुंडली में किस राशि में है, किस ग्रह के साथ है, किस अवस्था में है, ये बात देखकर और इसका निर्णय लिया जा सकता है। शनि राजनीति आदि के लिए भी अच्छे हैं, राजनीति में सरकारी क्षेत्रों में सफलता के लिए ये शनि अच्छे हैं, अच्छा परिणाम देने का काम करते हैं। तो बाकी आप अपनी कुंडली के आधार पर देखिए, अन्य ग्रह के आधार पर देखिए, बाकी आपके जीवन से ये बातें कितनी मैच हुई आप वीडियो में कमेंट करके बता सकते हैं। कौन सी बात आपको सबसे अच्छी लगी वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें, अन्य लोगों तक शेयर करें और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।